नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको मर्म थेरेपी क्या होता है, मर्म थेरेपी के क्या फायदे है, इसके बारे में बताने वाले है मर्म थेरेपी एक आईरिवेदिक थेरेपी है, जिसका इतिहास 5000 साल पुराना है, मर्म सब्द संस्कृत के मर्म सब्द से निकला है, जिसका अर्थ होता है, छीपा हुआ, संस्कृत में एक कहावत है मर्म थेरेपी शरीर में मौझूद 107 पुरान का प्रयोग करती है, और मस्तिष्क को 108 मर्म माना जाता है, मुख्य मर्म पुईंट सरीर के साथ चक्र होते है, अर्थात यह हुआ भाग होते है, जहां हमारे सरीर का एनर्जी सेंटर होते है, जिनमें हमारा धड़ और लिम्ब सामिल होते है इन बिंदूओं को बहुत सद्यों पहले सुसूता इसमिता में लिखा गया था, जो की एक अर्वेट से सम्मनित लेख है, यह पुईंट सरीर के बैक के सांसनाथ फ्रेंट को भी सामिल करते है, इनमें 22 हाथ पैरों के निचले हिस्वों में, 22 बाजू में, 12 छातीवा पेट में, 14 कमर में और 37 सीर्वा गर्दन में सामिल है, मर्म थेरेपी के दवरान क्या होता है, मर्म थेरेपी के दवरान सरीर के पॉइंट्स पर बहुत हलकी उत्तेजन की जाती है, ऐसा करने से मर्म पॉइंट्स की ब्लॉकेज खुलती है, और इससे आपको सरीरिक वामानसीक खोलने में मदद करती है यदि मर्म पॉइंट्स को स्कीन पर सुझानी पूर्वक दबाया जाये तो वहां आपके लिए बहुत साकरात्मक सिद्ध हो सकते हैं मर्म फेरिपी के फैदे क्या है मर्म फेरिपी हमारे सरीर के लिए बहुत प्रकार से लबदायक होती है यहां हमारे सरीर में स्टाडिरिक रूप से मांसीक रूप से और अध्यात्मिक रूप से काम करती है यहां हमारे सरीर के लिए बहुत बेहतरीन मानी जाती है किया हमें नी Community पाचन, respiratory वह Neural Health को और अधिक बेतर बनाती है Skin को Healthy बनाती है आपके सारीरिक तापमान को वह दोस्त को संतोलित करने में सहायक है कुछ Neurochemical जैसे Serotonin, Melatonin को रिलीज करने में मदद करती है जिसकी मदद से आपको चैन के निन आती है तो दोस्तों इस वीडियो की माध्याम से आपने जाना की मर्म पॉइंट हमारे सरीर के बहुत छीपे हुए और नाजुक भाग होते है जिनके प्रवित्य होने के कारण आपको बहुत ज्यादा दर्द या डिसकमफर्ट का सामना करना पड़ सकता है इसलिए इस इस्चीती से बचने के लिए आप मर्म फेरिपी का प्रयोग कर सकते है तो दोस्तों इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्स्राइब जरूर करें अब मिलते है अगले वीडियो में धन्यवाद